मान लो आप लोग एक Python प्रोग्राम लिख रहे हैं, आप लोग को एक पैकेज का एक पर्टिकुलर वर्जन यूज करना है, वो पैकेज जब अपडेट हो जाता है, आपका दोस्त एक दूसरा वर्जन यूज कर रहा है, आप एक दूसरा वर्जन यूज कर रहे हैं, ऐसे में आप लोग ऐसे 50 पैकेजेस अपने प्रोजेक्ट में यूज करते हैं। वर्जन मेंटेन कैसे करोगे, कैसे इंश्योर करोगे कि जिन पैकेजेस को आपका प्रोग्राम यूज कर रहा है एग्जैक्टली वही वर्जन आपका दोस्त भी यूज करे, और किस तरह से आप लोग अपने प्रोग्राम को डिस्ट्रीब्यूट करोगे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, हम लोग देखेंगे वर्चुअल एनवायरनमेंट के बारे में, जो कि इस टास्क को हम लोगों के लिए आसान बनाता है, एक आइसोलेटेड एनवायरनमेंट बनाता है जो कि आप लोगों के ग्लोबल Python इंटरप्रेटर से एकदम अलग होता है और आप अपनी मर्जी के पैकेजेस उसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। Let's get started. तो वर्चुअल एनवायरनमेंट का जो एग्जैक्ट यूज केस है सबसे पहले वो आप लोग को बताता हूँ, और उसके बाद हम लोग बनाकर देखेंगे एक वर्चुअल एनवायरनमेंट, तो थोड़ा और क्लियर हो जाएगा आप लोग को कि एग्जैक्टली वर्चुअल एनवायरनमेंट क्या है and what it is all about. तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोग मेरी इस रैपल में आ जाओ और देखो जरा कि मैंने यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। A virtual environment is a tool used to isolate specific Python environments on a single machine, allowing you to work on multiple projects with different dependencies and packages without conflicts. ठीक है, क्या है ये? ये बेसिकली ये कह रहा है कि यार आप लोगों को वर्चुअल एनवायरनमेंट मदद करता है अपने Python एनवायरनमेंट को अलग करने के लिए। जैसे कि मान लो पैंडास का वर्जन 1 मैं यूज़ कर रहा हूँ, मेरा दोस्त पैंडास का वर्जन 2 यूज़ कर रहा है, और मान लो कि मेरे कंप्यूटर में क्योंकि वर्जन 1 इंस्टॉल्ड है, मैं उसका प्रोजेक्ट कैसे चलाऊंगा? क्या मैं अपना वर्जन अनइंस्टॉल करके चलाऊंगा? तो मैं क्या कर सकता हूँ, अब एक वर्चुअल एनवायरनमेंट बना लूँगा पैंडास के वर्जन 1 के लिए, एक वर्चुअल एनवायरनमेंट बना लूँगा पैंडास के वर्जन 2 के लिए। ठीक है, this was an example. अब यहाँ पर देखो, this can be specially useful when working on projects that have conflicting package versions और packages that are not compatible with each other. ठीक है, अब देखो ये भी, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, packages that are not compatible with each other. मान लो मेरे पास एक पैकेज है, पैकेज ए, और वो एक पैकेज बी पर डिपेंड करता है पैकेज बी के वर्जन 1 पर। मान लो मैं पैकेज ए को अपडेट करता हूँ और वो पैकेज बी के वर्जन 2 पर डिपेंड करने लगता है। तो मुझे बेसिकली क्या करना है, एक एनवायरनमेंट उठाना है, उसमें जो भी मैं पैकेजेस चाहता हूँ वो इंस्टॉल कर सकता हूँ, और उन पैकेजेस के वर्जन्स का मेरे कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड Python के वर्जन से कोई मतलब नहीं होगा। ठीक है, अगर आपको समझ में नहीं आया तो मैं जस्ट आप लोग को बताता हूँ कि इसको इंस्टॉल कैसे किया जाता है, कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले आप लोग को क्या करना पड़ेगा, एक वर्चुअल एनवायरनमेंट नाम का पैकेज, वी एन नाम का पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा, और ये जैसे ही आप इंस्टॉल करोगे आप एक वर्चुअल एनवायरनमेंट बना सकते हो। ठीक है, या फिर आप क्या करोगे, कॉपी करोगे इसको Python minus M V env को, ठीक है, और इसको आप चला दोगे अपने किसी भी एक फोल्डर में। तो मैं एक नया फोल्डर बनाता हूँ और मैं यहाँ पर Python वी एन के नाम से बनाता हूँ इसको। इस पर राइट क्लिक करूँगा, न्यू टर्मिनल एट फोल्डर करूँगा। अगर आप लोग मैक पर नहीं है, विंडोज़ पर हैं, तो आप लोगों को पता है कि कैसे करना है ये सब। ठीक है, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं इसको राइट क्लिक करके पेस्ट करूँगा यहाँ पर और एंटर मार दूंगा, ठीक है। और इनफैक्ट क्योंकि मैं python 3 यूज़ कर रहा हूँ, मैक पे हूँ, तो मैं python 3 करके इसको रन करूँगा। आप लोग यहाँ पर देखो python 3 minus M V N my N मैंने बना लिया। अब मैं क्या करूँगा, अब देखो ये बनाते ही क्या होगा मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ। तो मैंने यहाँ पर इस फोल्डर के अंदर ये बनाया पैकेज, एक माई एन नाम का फोल्डर बन गया। ये एक तरह से आप समझ लो मेरा जो कंप्यूटर का python है उसकी एक कॉपी बन गई, ठीक है। मेरे एक कंप्यूटर पे जो python है उसकी कॉपी बन चुकी है। अब मैं इसमें एक वर्जन डाल सकता हूँ किसी पैकेज का, एक वर्जन डाल सकता हूँ किसी दूसरे पैकेज का। मैं आपको वो करके भी दिखाऊंगा। लेकिन अगर मैंने अभी यहाँ पर लिखा pip 3 इंस्टॉल pandas, तो ये कह रहा है रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड। ये कौन सा पैंडास इंस्टॉल कर रहा है? ये मेरे कंप्यूटर के अंदर जो पैंडास है वो इंस्टॉल कर रहा है। मैं चाहता हूँ कि इसके अंदर मैं पैंडास इंस्टॉल करूँ, क्योंकि मेरे ग्लोबल कंप्यूटर में, मेरा जो ग्लोबल एनवायरनमेंट है उसमें तो पैंडास इंस्टॉल ऑलरेडी है, तभी तो रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड लिख कर आ रहा है, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। अब देखो मैं क्या करूँगा, अब मैं यहाँ पर करना ये चाहता हूँ कि इस वर्चुअल एनवायरनमेंट को एक्टिवेट करना चाहता हूँ। तो इसको एक्टिवेट करने का जो तरीका है वो कुछ इस प्रकार से है। मैं लिखूंगा सोर्स, मैं लिखूंगा माई ई एन वी, फिर लिखूंगा बिन और फिर लिखूंगा एक्टिवेट। अगर आपको नहीं पता ये मैंने कैसे टाइप किया इतनी जल्दी, मैंने एम लिख के टैब दबाया, ये ऑटो कंप्लीट हुआ। फिर बी लिख के टैब दबाया, ऑटो कंप्लीट हुआ। फिर ए सी लिख के टैब दबाया, ऑटो कंप्लीट हुआ, ठीक है। एंटर मारूंगा। अब देखो यहाँ पर ब्रैकेट में माई ई एन वी लिख कर आ गया। इसका मतलब ये है कि भाई साहब अगर आप अब पिप चला दिया ना तो इंस्टॉल होगा इस वर्चुअल एनवायरनमेंट के अंदर, और अगर python का कोई भी प्रोग्राम चलाया ना वो इस वर्चुअल एनवायरनमेंट को यूज़ करेगा, यानी कि इसके अंदर जो python इंस्टॉल्ड है उसको यूज़ करेगा। इस तरह के 10 python के वर्चुअल एनवायरनमेंट्स में बना सकता हूँ, यानी कि 10 अलग अलग separate Pythons on a single computer, ऐसा समझ लो। कितना बढ़िया है ये। सारे अलग अलग एनवायरनमेंट्स के अपने अपने पैकेजेस होंगे। अब जैसे कि अगर मैं आप लोग को यहाँ पर एक python प्रोग्राम लिख कर दिखाऊं, मैं यहाँ पर python 3 लिखता हूँ, मैं लिखूंगा इंपोर्ट pandas as pd, कह रहा है नो मॉड्यूल नेम्ड pandas, क्योंकि भाई मैंने माई ई एन वी में pandas इंस्टॉल नहीं किया है अभी तक, वो मेरे ग्लोबल कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड है। ये रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड जो लिख कर आ रहा था, मेरे ग्लोबल कंप्यूटर में pandas इंस्टॉल्ड है, इस वर्चुअल एनवायरनमेंट में पैंडा मैंने अभी तक इंस्टॉल नहीं किया है। तो मैं क्या करूंगा, एग्जिट लिखूंगा यहाँ पर, इस, um, python इंटरप्रेटर को बंद करूंगा। मैं अभी भी इस वर्चुअल एनवायरनमेंट के अंदर ही हूँ, इस वर्चुअल एनवायरनमेंट के अंदर ही हूँ। लिखूंगा यहाँ पर pip 3 इंस्टॉल pandas। अब pandas इंस्टॉल होगा, देखो हो रहा है इंस्टॉल, दिख रहा है आपको अपनी स्क्रीन पर कंप्यूटर की, हो रहा है इंस्टॉल। क्यों हो रहा है इंस्टॉल pandas? क्योंकि यहां तो pandas कभी इंस्टॉल ही नहीं किया गया था, pandas तो मेरे ग्लोबल कंप्यूटर में इंस्टॉल था। समझ रहे हो ना आप लोग ये बात? तो ये इंस्टॉल होते ही अब मैं इंपोर्ट pandas करूंगा तो चल पड़ेगा। बाय the way आप लोग को बता दूं कि आप एक पर्टिकुलर वर्जन भी किसी पैकेज का इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूं। मैं अगर यहां पर pandas python लिखूं और आप लोग को दिखाऊं, मैं यहां पर वर्जन्स यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। देखो वर्जन्स ये हैं 1.5.2 अभी लेटेस्ट वर्जन है। मान लो मैं फॉर सम रीजन 1.4.4 इंस्टॉल करना चाहता हूँ, ठीक है। कैसे करूंगा मैं, यहाँ पर लिख दूंगा equals to equals to one point क्या, क्या था वो 4.4, ठीक है, 4.4। तो ये क्या होगा, 1.4.4 वाला पैंडास इंस्टॉल हो जाएगा। तो इसने डाउनलोड किया पहले, ठीक है, 1.4.4 वाला पैंडास, और यहाँ पर आप लोग देखो ये इंस्टॉल हो रहा है और, uh, इंस्टॉलिंग बिल्ड डिपेंडेंसीज, तो इसका इंतज़ार करेंगे हम, ये जैसे इंस्टॉल होगा। सो यार फाइनली क्या हुआ कि इसने बहुत सारा टाइम लिया, बट मेरा पैंडास इंस्टॉल कर लिया। लेकिन मैं आप लोगों को भी एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। अगर मैं यहाँ पर python लिखूँ और इसके बाद मैं लिखूँ import pandas as P D, तो मतलब मैं इंपोर्ट पैंडास लिखता तो मैं पैंडास डॉट करके इसके फंक्शंस यूज़ करता, अब मैं पी डी डॉट करके इसके फंक्शंस यूज़ कर सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पर import pandas as P D लिखा, जो कि इंपोर्ट हो रहा है अभी तक। पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, 1.4 वर्जन में काफ़ी टाइम लिया इसने इंस्टॉल होने में, इंपोर्ट होने में भी काफ़ी टाइम ले रहा है, I don't know why. तो मैं वेट कर रहा हूँ इसके इंपोर्ट होने का अभी भी, नॉट श्योर व्हाट्स रॉन्ग। और हो गया यार, हो गया, हो गया, ठीक है। अब मैं अगर आप लोग को यहाँ पर P D dot underscore underscore version underscore underscore लिख कर दिखाऊँ तो ये देखो मुझे पैंडास का वर्जन बता रहा है। चलो जी एग्जिट करते हैं यहाँ से, ठीक है। एग्जिट एक फंक्शन है जो कि आपको python शेल से बाहर फेंकता है। अब मैं अगर इस वर्चुअल एनवायरनमेंट को डीएक्टिवेट करना चाहता हूँ, यानी कि मैं चाहता हूँ कि ये जो मेरा पर्टिकुलर फोल्डर है जिसके अंदर python इंस्टॉल्ड है वो वाला python यूज ना हो, तब मैं डीएक्टिवेट लिख सकता हूँ, deactivate, and that's about it. आप देखो यहाँ पर माई ई एन वी लिखा हुआ आना बंद हो गया, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर python 3 लिखता हूँ और इसके बाद मैं लिखता हूँ import pandas as P D, और सेम चीज़ मैं करूँगा P D dot underscore underscore version underscore underscore, now it's 1.5.2। Why? क्योंकि जो मेरा कंप्यूटर में python इंस्टॉल्ड था और उसमें जो पैंडास था उसका वर्जन 1.5.2 था, लेकिन मैंने जो ये वाला python अपना इंस्टॉल किया, करेक्ट वर्ड्स में कहूँगा ये वाला वर्चुअल एनवायरनमेंट जो इंस्टॉल किया उसमें मैंने एक दूसरा वर्जन पैंडास का इस्तेमाल कर लिया। तो जब भी मुझे 1.4.4 चाहिए होगा, या जो भी वर्जन है इसका पैंडास का, क्या था 1.4.4 था ना, हाँ, जब भी मुझे ये वाला वर्जन यूज़ करना होगा मैं इस वाले वर्चुअल एनवायरनमेंट को एक्टिवेट कर लूँगा। और जब भी मुझे 1.5.2 जो कि लेटेस्ट वर्जन है वो यूज़ करना होगा, मैं अपने ग्लोबल python इंटरप्रेटर को इस्तेमाल करूंगा, यानी कि डीएक्टिवेट कर दूंगा इस वर्चुअल एनवायरनमेंट को। व्हाट इफ मुझे एक तीसरा वर्जन इंस्टॉल करने की जरूरत पड़ जाए, 1.5.0 यूज करने की जरूरत पड़ जाए, तब मैं क्या करूंगा? तब मैं सिंपली एक नया वर्चुअल एनवायरनमेंट बना सकता हूं। मैं इसको एग्जिट करूंगा और मैं आप लोगों को बताता हूं वर्चुअल एनवायरनमेंट कैसे बनाते हैं। बिल्कुल वैसे ही बनाते हैं जैसे कि हमने पहले बनाया था, python 3 minus M V N और एनवायरनमेंट का नाम। दिस टाइम मैं इसका नाम रखूंगा पैंडास 1.5। मान लो मैं वन डैश फाइव रखता हूँ इसका नाम, मेरी मर्जी, मैं रख सकता हूँ इसका नाम कुछ भी, ये मेरा वर्चुअल एनवायरनमेंट है। जिस तरह से आप अपने फोल्डर को नाम दे सकते हैं, आप अपने वर्चुअल एनवायरनमेंट को भी नाम दे सकते हैं। मेरी मर्जी मैं इसको पैंडास वन डैश फाइव रखूँ, मेरी मर्जी मैं इसको हैरी रखूँ, मेरी मर्जी मैं इसको शुभम रखूँ, मेरी मर्जी मैं इसको रोहन रखूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि python three minus M V N ये मैंने किया, अब इसको एक्टिवेट करना है, ठीक है। तो मैं लिखूंगा सोर्स, फिर लिखूंगा पी ए एन टैब, जैसे कि ऑटो कंप्लीट करेगा, मैनुअली भी टाइप कर सकता था मैं, बट टैब दबा के आप ऑटो कंप्लीट कर सकते हैं। फिर मैं लिखूंगा, अ, मैंने लिखा पैंडास वन डैश फाइव, फिर लिखूंगा बिन, फिर लिखूंगा एक्टिवेट, एंटर मारूंगा। देखो ये पैंडास वन डैश फाइव वाला वर्चुअल एनवायरनमेंट एक्टिव हो गया। चलो इसमें एक काम करते हैं, python 3 लिखकर पैंडास इंस्टॉल करते हैं। इनफैक्ट पैंडास इंस्टॉल बिना python 3 के करना चाहिए मुझे, पिप इंस्टॉल पैंडास। देखा आपने पिप 3 लिखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी, पिप लिखकर भी काम हो गया मेरा। मैंने एक्चुअली एक गलती कर दी यार, मुझे pandas equals to equals to one point five लिखकर पैंडास का 1.5 वर्जन इंस्टॉल करना था। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं इसका वेट करूंगा कि ये इंस्टॉल हो जाए जल्दी से। इसने 1.5.2 इंस्टॉल किया, 1.5 इंस्टॉल कर दिया। अब मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूँ, अगर मैं python लिखूँ और फिर यहाँ पर लिखूँ import pandas as P D और फिर P D dot underscore underscore version underscore underscore लिख कर एंटर मारूँ। वेट कर रहा हूँ इसके चलने का, दोनों एक एक करके चलने वाले हैं। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो 1.5 आ गया। So you got the point यार, कि अगर हम लोग वर्चुअल एनवायरनमेंट्स को इंस्टॉल करेंगे तो जिस वर्चुअल एनवायरनमेंट में जो पैकेज डाला है वो पैकेज यूज होगा अगर वो एक्टिवेटेड है तो। जैसे कि इस केस में अभी पैंडास वन डैश फाइव एक्टिवेटेड है, मैं इसको डीएक्टिवेट कर लेता हूँ। अब मेरा कौन सा चलेगा, मेरा python ग्लोबल चलेगा, जो कि मेरे इस मैकबुक में इंस्टॉल किया हुआ python है। अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ सोर्स और मैं यहाँ पर सोर्स स्पेस देकर लिखूंगा, अ, क्या नाम था मेरे इसका, माई ई एन वी था, बिन एक्टिवेट, एंटर मारूंगा तो मेरा माई ई एन वी एक्टिवेट हो गया, यानी कि इस फोल्डर के अंदर जो python है वो यूज़ किया जाएगा। अगर मैं लिख दूंगा, अ, इसको डीएक्टिवेट करके, ऑब्वियसली डीएक्टिवेट करके इस वर्चुअल एनवायरनमेंट से बाहर आऊँगा। अगर मैं लिख दूंगा सोर्स और मैं लिखूंगा पैंडास, ये जो, जो कि मैंने अभी इसका नाम दिया है, वन डैश फाइव, फिर लिखूंगा बिन, फिर लिखूंगा एक्टिवेट, तो ये पैंडास वन डैश फाइव एक्टिवेट हो जाएगा, एंड सो ऑन यार, ठीक है। मैं जितने मन चाहे वर्चुअल एनवायरनमेंट्स बना सकता हूँ। आ जाओ यार मेरी रैपल में, जिसमें मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन किया है। अब दोबारा से देखते हैं वर्चुअल एनवायरनमेंट क्या होता है। आपने देख लिया ये सारी चीज़ें। A virtual environment is a tool used to isolate specific Python environments on a single machine, allowing you to work on multiple projects with different dependencies and packages without conflicts. ठीक है, अलग अलग पैकेजेस अलग अलग Python वर्चुअल एनवायरनमेंट्स में इस्तेमाल कर लो, ठीक है, इंस्टॉल कर लो, इस्तेमाल कर लो। ये वो कमांड है जिससे कि आप लोग वर्चुअल एनवायरनमेंट बना सकते हो, ये वो कमांड है जिससे कि आप लोग उसको एक्टिवेट कर सकते हो। विंडोज़ में हो अगर, बहुत इंपॉर्टेंट है यार ये बात मैंने पहले क्यों नहीं बताई, विंडोज़ में अगर हो तो ऐसे एक्टिवेट करना है, ठीक है। बहुत सारे लोग सोचेंगे कि यार ये एक्टिवेट क्यों नहीं हो रहा है। और एक बात और बता दूं मैं अपने एक्सपीरियंस से आप लोगों को, activate dot P S one से करना अगर पावर शेल में हो तो, समझ रहे हो, my E N V slash script slash activate dot P S one करना अगर आप लोग पावर शेल यूज कर रहे हो तो, ठीक है। Once the virtual environment is activated, any packages that you install using pip will be installed in the virtual environment. जैसे कि हमने यहाँ पर देखा था, जब हमारा ये एक्टिवेट हुआ था my E N V, तो जो भी हम पिप से इंस्टॉल करेंगे वो my E N V के Python इंटरप्रेटर के करस्पॉन्डिंग जाएगा, यानी कि इस वर्चुअल एनवायरनमेंट में जाएगा। उसका pandas one dash five या इस कंप्यूटर में बने हुए किसी भी Python वर्चुअल एनवायरनमेंट से कोई मतलब नहीं है। इनफैक्ट उसका Python ग्लोबल जो कि इस कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड है उससे भी कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो आप लोग इंस्टॉल करो पैकेजेस, यूज़ करो। जब हम एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट बनाते हैं तब हम लोग उसके करस्पॉन्डिंग एक वर्चुअल एनवायरनमेंट बनाते हैं। उस प्रोजेक्ट के सारे पैकेजेस हमारे उस पर्टिकुलर वर्चुअल एनवायरनमेंट के अंदर इंस्टॉल किए जाते हैं एंड फाइनली वो वर्चुअल एनवायरनमेंट जो है वही यूज़ होता है उस प्रोजेक्ट को रन करने के लिए। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि अगर पांच लोग काम कर रहे हैं तो वो पांचों के पांचों लोग अपने अपने लोकल कंप्यूटर में वो वर्चुअल एनवायरनमेंट बना लें, या फिर अगर वो उसको डिप्लॉय करते हैं प्रोजेक्ट को कहीं पर तो वो उस वर्चुअल एनवायरनमेंट को जो है वहाँ पर बना लें। जैसे मान लो मैं ए डब्ल्यू एस में डिप्लॉय करना चाहता हूँ अपना Python प्रोजेक्ट, तो मैं वो एक वर्चुअल एनवायरनमेंट बनाकर सारे पैकेजेस जितने भी यूज़ हो रहे हैं वो सारे उस वर्चुअल एनवायरनमेंट में इंस्टॉल कर लूँगा और अपने प्रोजेक्ट को डिप्लॉय कर लूँगा, ठीक है। अब बात आती है यहीं से requirement dot T X T file की। ये क्या है? मान लो ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट होता है जो कि ये है नहीं, ठीक है, ये एक कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है जो कि मैंने यहाँ लिखा है pandas one dash five. चलो एक काम करता हूँ, एक main dot P Y file बनाता हूँ, touch main dot P Y. ये main dot P Y file बना ली मैंने, टच से एक नई फाइल बन जाती है। मान लो ये एक हमारा प्रोजेक्ट है जो कि माई ई एन वी यूज़ कर रहा है, मैं इसको डिलीट ही मार देता हूँ pandas one dash five को। इनफैक्ट पहले मैं डीएक्टिवेट करना चाहूँगा, फिर डिलीट कर दूंगा इसको। ये जस्ट एक एग्जाम्पल था, मैंने जस्ट आप लोगों को बताने के लिए किया था। मान लो माई ई एन वी नाम का एनवायरनमेंट ये मेरा प्रोजेक्ट यूज़ कर रहा है, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, इसको डबल क्लिक करता हूँ यहाँ पर, ये Python से चल गया। मैं इसको इनफैक्ट क्या करता हूँ, open with Python would like to access files, मैं अभी इसको अलाउ नहीं करूँगा। मैं बस इसको यार थोड़ा सा इसमें लिखना चाहता हूँ, import pandas as pd print pd dot underscore underscore version underscore underscore, ठीक है, बस इतना करना चाहता हूँ। अब मैं अगर यहाँ पर आप लोग को दिखाऊँ, इसको बंद करता हूँ, अगर मैं अभी यहाँ पर आप लोग को दिखाऊँ, उप्स मैंने वी एस कोड खोल दिया, कोई बात नहीं। अगर मैं यहाँ पर लिखूँ Python और उसके बाद मैं लिखूँ, अ, मेन डॉट पी वाई, तो आप देखो यहाँ पर ये कह रहा है Python command not found, Python three, sorry Python three, Python 3 इंस्टॉल्ड है मेरे कंप्यूटर में, मेन डॉट पी वाई। ये कह रहा है 1.5.2 इंस्टॉल्ड है क्योंकि ये ग्लोबल Python यूज़ कर रहा है मेरे कंप्यूटर में, जो ग्लोबल Python इंटरप्रेटर इंस्टॉल्ड है वो यूज़ कर रहा है। बट अगर मैं यहाँ पर लिखूँ source my E N V bin activate, जो कि आप लोग यूज़ करोगे, सोर्स यूज़ मत करना अगर विंडोज़ में हो तो ये कमांड यूज़ करना, और बैट की जगह पी एस वन करना अगर पावर शेल में हो तो, ठीक है। विद that set मैंने इसको एंटर मारा। अब मैं अगर दोबारा से Python 3 main dot P Y करूँगा तो 1.4.4 आएगा, क्योंकि इस वर्चुअल एनवायरनमेंट में मैंने 1.4.4 इंस्टॉल किया था, ठीक है। तो मान लो ये मेरा एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट होता और इसमें बहुत सारे मैंने पैकेजेस इंस्टॉल किए होते। इनफैक्ट मैं कर ही देता हूँ, मैं यहाँ पर करता हूँ पिप इंस्टॉल, क्या करूँ, डेट यूटिल्स, डेट यूटिल्स है। मान लो मैं आ, करता हूँ पाई पाई एक्स एम एल, नहीं नहीं एल एक्स एम एल करता हूँ, ठीक है। एल एक्स एम एल इंस्टॉल हो जाएगा। ये सारे पैकेजेस हैं, ये क्या करते हैं इसकी अभी टेंशन मत लेना आप लोग इतनी, ठीक है। ये कह रहा है L X M L is being installed using the legacy setup dot P Y install method because it does not have a py project dot T O M L, ठीक है। तो ये इंस्टॉल हो जाएगा। चलो इसको इंस्टॉल होने देते हैं। इसके बाद मैं कोई और पैकेज इंस्टॉल कर लूँगा, मे बी पाई पाई ओपन एक्सेल, ठीक है। इनफैक्ट मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ यार, मेरे पास इतना टाइम नहीं है। Py pip install py open XL, py open XL ही होता है ना, पाई ओपन एक्सेल, हाँ पाई ओपन एक्सेल होता है, कुछ और होता है शायद, पाई ओपन एक्सेल एस एक्स होता है शायद, पाई ओपन एक्सेल होता है, sorry py open XL, py open XL एक पैकेज है, py open XL, open XL है, सॉरी पाई ओपन एक्सेल नहीं, open XL, pip install open XL. कह रहा है no matching distribution for open py X, open py XL है यार, क्या यार मैं भी भूल जाता हूँ, ओपन पाई एक्सेल, ये हो जाएगा इंस्टॉल, ठीक है। तो ये इंस्टॉल हो जाएगा पूरा। और फिर इसके बाद मान लो मैंने ऐसे 10-15 और इंस्टॉल कर लिए। अब मैंने ये सारे 10-15 जो इंस्टॉल किए, क्या मैं नोटबुक में लेके इनका वर्जन लिखूंगा? मान लो मैंने ये प्रोजेक्ट बनाया, अब मैं देना चाहता हूँ ये आपको। अब आप कहते हो कि भाई हैरी भाई मैं इसको मेंटेन करना चाहता हूँ, मुझे दे दो, ये भेज दो पूरा प्रोजेक्ट, और पूरे प्रोजेक्ट के साथ साथ ये भी भेज दो कि कौन-कौन से उसमें पैकेजेस यूज़ हो रहे हैं। तो क्या मैं आपको कागज़ पर लिख कर दूंगा वो सारे पैकेजेस? नहीं, मैं चाहूँगा एक ऑटोमेटिक तरीका जिससे कि एक्सपोर्ट हो जाए सारे के सारे पैकेजेस। वो क्या है ऑटोमेटिक तरीका, आ जाओ दिखाता हूँ आप लोगों को। आप लोग requirements dot T X T file निकाल सकते हो। कैसे निकालोगे? एक कमांड का इस्तेमाल करके, जो कि है पिप फ्रीज ग्रेटर देन वाला साइन, फिर रिक्वायरमेंट्स डॉट टी एक्स टी। यानी कि पिप फ्रीज एक कमांड होता है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं पिप फ्रीज क्या करता है। पिप फ्रीज वो सारे पैकेजेस आपको दे देता है जो कि इंस्टॉल्ड है इस वर्चुअल एनवायरनमेंट में या फिर आपके ग्लोबल Python एनवायरनमेंट में। इस Python एनवायरनमेंट में जो जो इंस्टॉल्ड है वो सब आपको मिल जाएगा। और अगर आप इसको एक टेक्स्ट फाइल में डालना चाहते हो ना, तो बस ये कमांड चला लो, pip freeze requirements dot T X T, एक फाइल बनेगी रिक्वायरमेंट्स डॉट टी एक्स टी, और इसके अंदर इस तरह से सारे के सारे पैकेजेस विद वर्जन्स आ जाएंगे। अब मान लो ये जाता है आपका एक दूसरे दोस्त के पास, वो क्या करेगा, सिंपली एक कमांड रन करेगा पिप इंस्टॉल minus R minus R लगाना ज़रूरी है requirements dot T X T enter मारेगा उसके कंप्यूटर में सारे पैकेजेस जो कि requirement dot T X T के अंदर है वो इंस्टॉल हो जाएँगे। आई होप कि आप लोगों को कंफ्यूजिंग नहीं लगा होगा वीडियो। इतना ही मुझे बताना था आप लोगों को। शुरू से रीआइट्रेट करवाता हूँ वर्चुअल एनवायरनमेंट एक तरह से एक आइसोलेटेड Python एनवायरनमेंट बनाने में मदद करता है, यानी कि उस Python इंस्टॉलेशन के अंदर सिर्फ़ वो पैकेज इंस्टॉल होंगे जो कि आपने किए हैं और उसके बाद आप उस Python वर्चुअल Python इंस्टॉलेशन से बाहर भी आ सकते हो, ठीक है? एक तरह का वर्चुअल Python इंस्टॉलेशन है। ऐसा समझ लो एक कंप्यूटर में दस Python आपने डाल लिए, ऐसा समझ लो कुछ, ठीक है? और उसके बाद आप उसमें जैसे मन चाहे, जितने मन चाहे पैकेजेस जो जो वर्जन के चाहो डाल सकते हो, दस इन्वायरमेंट्स में अलग अलग वर्जन एक ही पैकेज के डाल सकते हो। तो ये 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 यूज़ होता है वर्चुअल एनवायरनमेंट का। फिर क्या होता है कि अगर आपने एक वर्चुअल एनवायरनमेंट बना लिया, उसमें मान लो सौ पैकेजेस इंस्टॉल्ड हैं, उन सौ पैकेजेस की लिस्ट आपको निकालनी है तो आप ये कमांड यूज़ कर सकते हो pip freeze requirement dot T X T greater than sign के बाद। और अगर आपको सिर्फ़ देखने हैं कौन कौन से पैकेज इंस्टॉल्ड है तो सिर्फ़ पिप फ्रीज लिख दो, आपके टर्मिनल पर आ जाएँगे वो सारे पैकेजेस जो जो उस पर्टिकुलर Python वर्चुअल एनवायरनमेंट में इंस्टॉल्ड है। अगर आप चाहते हो कि किसी ने आपको requirements dot T X T file पकड़ा दी अपने कंप्यूटर की, अब आप चाहते हो कि वो सारे पैकेजेस आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाएँ या आपके Python एनवायरनमेंट में इंस्टॉल हो जाए, तो आप ये वाला कमांड चला सकते हो pip install minus r requirements dot T X T and that's about it इतना ही सिंपल है, ठीक है। तो मैं एक काम ज़रूर यहाँ पर कर देता हूँ, इंपोर्ट pandas as pd करके और प्रिंट करता हूँ pd dot underscore underscore version underscore underscore, जिससे ये हमें पता चलेगा कि यहाँ पर पैंडास का कौन सा वर्जन इंस्टॉल्ड है। और ये कहेगा, अब देखो क्या है ना, रैपिड कुछ इस तरह से डिजाइंड है कि कोई भी अगर आपने पैकेज यहाँ पर इंपोर्ट लगाया तो ये ऑटोमेटिकली इंस्टॉल कर लेता है, ठीक है। ये कुछ इस तरह से डिजाइंड है। तो यहाँ पे थोड़ा चीज़ें डिफरेंट होती हैं, यहाँ पर आपको अपने ग्लोबल एनवायरनमेंट में पिप का इस्तेमाल करके चीज़ें करनी पड़ती हैं। सो आई होप कि आप लोगों को चीज़ें समझ में आ गई किस तरह से ये काम करता है और क्यों ये इंपॉर्टेंट है, क्यों आप लोग को और कब आप लोग को वर्चुअल एनवायरनमेंट अपने कंप्यूटर में बनाना पड़ सकता है। अगर आपने अभी तक ये Python प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी तो इसको ज़रूर एक्सेस करना। And do me a favour यार, आप फर्स्ट वीडियो में जाकर अभी के अभी एक रिव्यू कमेंट लिखो और बताओ ये कोर्स कैसा जा रहा है, क्योंकि अगर आप लोग एक रिव्यू दोगे तो उन लोगों के लिए बहुत आसानी होगी जो कि इस कोर्स को स्टार्ट करने वाले हैं। बहुत सारे लोग इस कोर्स को सिर्फ इसलिए स्टार्ट नहीं करते हैं, ये देखते हैं कि यार ये कोर्स क्या उन्हें सिखा भी पाएगा कि नहीं सिखा पाएगा। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग जाओ फर्स्ट वीडियो में और उनको बताओ इस कोर्स में क्या हो रहा है, एक्सरसाइजेज अच्छी हैं कि नहीं है, कॉन्सेप्ट सिखाए जा रहे हैं कि नहीं सिखाए जा रहे हैं। आप जाके ज़रूर बताओ उन लोगों को, मुझे बहुत अच्छा लगेगा, दिल से अच्छा लगेगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.